जय हिंद दोस्तों, आज का हमारा वीडियो टॉपिक है rating ऑफ fuse. कहने का मतलब fuse हमें कितने एम्पियर का लगाना चाहिए। दोस्तों यह वीडियो सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों हमारे घरों में जितने भी उपकरण होते हैं उनकी सेफ्टी के लिए हमें हम fuse लगाते हैं। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम यह आती है कि fuse हमें कितने एम्पियर का लगाना चाहिए, क्या हमें पाँच एम्पियर का लगाना चाहिए या फिर हमें दस एम्पियर का लगाना चाहिए। तो दोस्तों आज इसी का सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। जैसे कि दोस्तों मान लीजिए कोई हमारा एक छोटा सा घर है तो उसके लिए हमने कितने एम्पियर का fuse लगाना पड़ेगा, या फिर मान लीजिए कोई हमारा एक बहुत बड़ा बिल्डिंग है जिसमें मान लीजिए बीस पंखे हैं, पचास बल्ब है, तो उसके लिए हमें कितने एम्पियर का fuse लगाना पड़ेगा, वही इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपके मन में सवाल आएगा कि आखिर हमारा fuse क्या होता है। दोस्तों fuse हमारा कुछ भी नहीं होता है, ये सिर्फ हमारे जितने भी electrical सर्किट है, मतलब कि जितने भी हमारे घर में उपकरण लगाया गया है उनको ये सुरक्षा प्रोवाइड करता है ओवर करंट से, मतलब कि ये खराब होने से बचा लेता है और भी शॉर्ट सर्किट होने से बचा लेता है। दोस्तों fuse पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ये किस इसको किस तरह से लगाते हैं, किस तरह से ये काम करता है, वो सब आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जाकर वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों चलिए अब हम लोग आते हैं अपने मेन टॉपिक पर कि आखिर हम लोग fuse कितना एम्पियर का लगाना चाहिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपके घरों में आपको लोड पता होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए कोई भी एक हमारा घर है, ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आखिर इस घर में हमारे कितने बल्ब लगे हैं। तो यहाँ पे पहले मैं बल्ब लिख लेता हूँ। अब मान लीजिए दोस्तों कि यहाँ पे हमारे घर में दस बल्ब लगे हैं, ठीक है, और मान लीजिए कि एक जो बल्ब है वो हमारा नौ वाट का है, ठीक है, तो इसी तरह से ये हमारा दस बल्ब का कितना हो गया, तो ये हमारा नब्बे वाट हो गया। इसी तरह से दोस्तों हमें वाट लिख लेना है। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे आपके पास ये मैंने एलईडी बल्ब का लिखा कि ये हमारा एलईडी बल्ब एक बल्ब होता है वो हमारा नौ वाट का होता है। मान लीजिए कि आपके घर में लाल वाला बल्ब है जो कि हमारा सौ वाट का होता है, तो उसी तरह से आपको लिख लेना है। आपके अगर मान लीजिए अगर घर में दस अगर सौ वाट वाला बल्ब है तो यहाँ पे आपको एक हज़ार वाट लिखना पड़ेगा, ठीक है। उसी तरह से मान लीजिए कि अब हमारे घर में टीवी कितना है, ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे मान लीजिए कि आपके घर में दो टीवी है, ठीक है, एक टीवी हमारा दोस्तों यहाँ पे डेढ़ सौ वाट खाता है। ये मैं सीआरटी टीवी के बारे में बता रहा हूँ जो कि बड़ा वाला टीवी होता है। अगर आपके घर में एलईडी टीवी होता है तो वो समझ लीजिए बीस वाट ही खाता है, ठीक है। तो अगर आपके घर में सीआरटी टीवी है तो यहाँ पे डेढ़ सौ वाट खाता है एक टीवी, तो हमारा दो टीवी है तो कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा तीन सौ वाट, ठीक है दोस्तों। उसी तरह से मान लीजिए कि घर, आपके घर में पंखा है, तो जैसे मान लीजिए दोस्तों मेरे घर में चार पंखा है, ठीक है, और एक पंखा जो होता है वो हमारा अस्सी वाट का होता है, ठीक है, तो चार पंखा कितना हो जाएगा, ये हमारा तीन सौ बीस वाट हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से मान लीजिए कि एक हमारा मोटर है जो कि हम लोग पानी के लिए यूज करते हैं, तो एक मोटर है और ये एक मोटर हमारे घर में पाँच सौ वाट का है, ठीक है। अगर आपके घर में जो जैसे हज़ार वाट का होगा, दो हज़ार वाट का होगा, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मान लीजिए कि ये एक मोटर हमारे घर में कितना है, पाँच सौ वाट का है, तो यहाँ पे मैं पाँच सौ वाट लिख लूँगा, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे बहुत लोगों को कंफ्यूजन होगी कि आखिर हम लोग ये वाट कहाँ से देखेंगे। तो दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, अगर आप बल्ब लेंगे तो बल्ब के पीछे वहाँ पे उसके कवर पे वाट लिखा रहता है कि वो कितना वाट का होता है। जो नॉर्मली जो हम लोग एलईडी बल्ब यूज करते हैं वो नौ वाट का करते हैं या बारह वाट का, तो आप उस पर वाट लिखा रहता है। अगर आप टीवी लेंगे तो टीवी के पीछे देखिएगा उसका वाट लिखा रहेगा, ठीक है। उसी तरह से फैन के ऊपर भी वाट लिखा रहता है, उसी तरह से मोटर का जो नेम प्लेट होता है उस पर भी हमारा वाटेज लिखा रहता है। तो दोस्तों सबका वाटेज आपको वहीं पर लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों।
अब क्या करना है कि जितने भी हमारे ये वाट हैं इन सबको हमको जोड़ लेना है, जितने भी वाट होंगे। तो मान लीजिए कि मैं यहाँ पे जोड़ लेता हूँ तो जोड़ने पे हमारा हज़ार वाट आता है। मैं यहाँ पे सिंपल सिंपल ले रहा हूँ, हो सकता है कि आपके घर का लोड जो हो दो हज़ार वाट है, तीन हज़ार वाट है, तो वो आपको जोड़ लेना है, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है कि ये जो हमारा जो हज़ार आया है इसको हमको दो सौ बीस से भागा दे देना है। दो सौ बीस से क्यों भागा दे देंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जो हमारा जो इनपुट जो सप्लाई होता है, मतलब जो घरों में जो हमारा सप्लाई आता है वो दो सौ बीस वोल्ट होता है। मान लीजिए कि आप यहाँ पे दो सौ वोल्ट भी यहाँ पे दो सौ भी लिख सकते हैं। अगर आपका आप अपने घर का पहले वोल्टेज चेक कर लीजिए कि आपके घर में कितना वोल्टेज आ रहा है। तो हम लोग मान लेते हैं कि मेरे घर में दो सौ बीस वोल्ट यहाँ पर सप्लाई आ रहा है, तो जितना आपका वाटेज आएगा उसको हम लोग दो सौ बीस से सप्लाई मतलब कि दो सौ बीस से भागा दे देंगे, ठीक है। तो इसको जब आप कैलकुलेट करिएगा तो ये हमारा आ जाएगा चार पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है। इसी को अगर फिर हमको क्या करना है कि फोर पॉइंट फाइव को इससे को हमको वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पे हमारा आ जाएगा सिक्स पॉइंट सेवन, ठीक है। तो दोस्तों सिक्स पॉइंट सेवन एम्पियर का fuse हम लोग इस एक हज़ार वाट के लिए लगाएंगे, ठीक है। मतलब कि दोस्तों यहाँ पे एक हज़ार वाट को चलाने के लिए सिक्स पॉइंट सेवन एम्पियर का fuse हमारे लिए ईजिली मतलब कि अच्छा से चला सकता है, किसी भी प्रकार का आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है, ठीक है दोस्तों। अब चलिए मैं यहाँ पे एक पॉइंट और बता देता हूँ। ये जो हमारा है एक हज़ार वाट को दो सौ बीस से भागा देंगे तो यहाँ पे हमारा चार पॉइंट पाँच आया, ठीक है। तो ये चार पॉइंट पाँच एम्पियर का भी fuse लगाते हैं तो हमारा घर का चीज़ आसानी से चल जाता है। लेकिन यहाँ पे मैं यहाँ पे डेढ़ वन पॉइंट फाइव इसलिए एक्स्ट्रा ऐड किया हूँ क्योंकि कभी कभी क्या होता है, कभी कभी क्या ज़्यादातर क्या होता है कि हमारा घरों के जो वोल्टेज होते हैं वो कम से कम एक सौ अस्सी वोल्ट होते हैं या फिर दो सौ वोल्ट होते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि हमारा करंट ज़्यादा खींचता है, इसलिए वो यहाँ पर वन पॉइंट फाइव लेकर चलते हैं। या फिर मान लीजिए एक कारण हमारा और भी है कि कभी कभी क्या होता है कि फ्यूचर में हम लोग जैसे कि आज हम लोग दस बल्ब यूज कर रहे हैं, हो सकता है कि दो दिन बाद हम लोग बारह बल्ब यूज करेंगे, दो पंखा यूज, आज मान लीजिए कि पंखा जो हमारा चार यूज कर रहे हैं तो हो सकता है कि दो पंखा और बढ़ा देंगे। तो उसके लिए क्या करते हैं कि हम लोग वन पॉइंट फाइव मतलब कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा करंट लेकर चलते हैं, जैसे कि सिक्स पॉइंट सेवन एम्पियर का थोड़ा सा ज़्यादा एम्पियर का fuse लगाएंगे ताकि हमारा फ्यूचर में भी हमारा किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम ना हो। अब दोस्तों इसी तरह से मान लीजिए कोई भी एक छोटा सा हमारा रूम है, तो एक रूम के लिए हम लोग चाहते हैं fuse लगाना, तो मान लीजिए कि एक रूम में हमारा क्या होता है, एक पंखा होता है, दो बल्ब होता है, कुछ मोबाइल चार्जर होते हैं, बस इससे ज़्यादा तो कुछ होता नहीं। तो मान लीजिए टोटल टोटल हमारा दो सौ वाट होता है, ठीक है। तो एक घर का हमारा टोटल वाट दो सौ हो गया, और मान लीजिए कि घरों में कितना सप्लाई आ रहा है, दो सौ बीस वोल्ट सप्लाई आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा कितना आएगा, यहाँ पे हमारा जीरो पॉइंट नाइन एम्पियर आएगा, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे हम लोग वन पॉइंट फाइव से इंटू कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा आएगा वन पॉइंट थ्री सिक्स एम्पियर, ठीक है। तो दोस्तों one point three six ampere का fuse लगाएंगे ताकि हमारा ये दो सौ वाट का है वो बल्ब हमारा मतलब दो सौ वाट का जो उपकरण है वो इजीली हमारा चल सके। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और प्रॉब्लम आ जाती है, जरूरी नहीं है कि जो सिक्स पॉइंट सेवन एम्पियर आया इस इतना ही rating का आपको fuse मिल जाए। यहाँ पे सिक्स पॉइंट सेवन आया तो आप सेवन एम्पियर का fuse लगा सकते हैं या फिर एट एम्पियर का fuse लगा सकते हैं, मतलब कि थोड़ा सा एक, एक, एक दो एम्पियर का हायर का ही fuse लगाएंगे, ठीक है। जरूरी नहीं कि हमारा एक पॉइंट यहाँ पे थ्री सिक्स आया है तो एक पॉइंट थ्री सिक्स एम्पियर का ही fuse मिले, यहाँ पे अब दो एम्पियर का भी fuse मिलेगा तो उसे भी हम लोग लगा सकते हैं, या फिर तीन एम्पियर का, या फिर समझ लीजिए डेढ़ एम्पियर का fuse, मतलब कि इससे जितना हमारा एम्पियर आएगा उससे हल्का सा ज़्यादा एम्पियर का fuse लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि आखिर मैंने ये निकाला कैसे। तो दोस्तों यहाँ पे एक हमारा फॉर्मूला होता है, power is equal to voltage into current. तो दोस्तों क्या निकालना है हमको, करंट निकालना है, तो क्या हो जाएगा, करंट बराबर क्या हो जाएगा, पावर बट्टा वोल्टेज। तो मतलब कि जितना भी आपको वाटेज हमारा आएगा उसको हम लोग ऊपर रखेंगे और उसको हम लोग अपने सप्लाई वोल्टेज से डिवाइड दे देंगे, यह हमारा करंट का rating निकल जाएगा। तो दोस्तों मुझे आशा है कि आपको fuse का rating कितना रखना चाहिए ये आपको पता चल चुका होगा, लेकिन फिर भी इससे रिलेटेड किसी भी प्रकार का आपके दिमाग में सवाल रह जाता है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, मैं उस पर अगला वीडियो बना दूंगा। और अगर electrical से जुड़े रहना चाहते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो चाहते हैं तो आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।